हाई वियोज वेलकम टियो आवर चैनल माइना स्टाइल कौना फ्रेंज आज मैंने बिना पार्लर बिना फेशिल आप इजीली आपकी चहरे की ग्लोइंग करने के लिए एक होम रेमडी पताऊंगे इसके लिए हमें चाहिए बेसन फ्लोर एक बाउल में बेसन फ्लोर आड़ की इसमें टमाटर करस आड़ करना है एक चमच शेहत आड़ कीजिए ये सब चीजों के आच्छी तरह से मिला दीचिए फ्रेंज इसको स्मूथ आओ सॉफ्ट पेस्ट बना लेना है इसके लिए तोड़ा सा रोस बॉटर भी आप इसमें आड़ करके इसको स्मूथ कर सकते तोड़ा सा गुलाब जेल आड़ कीजिए ये सब चीजों की आच्छी तरह से ऐसा मिक्स कीजिए फ्रेंज हम सबको पताएं बेसन फ्लोर हमारी स्किन के लिए बहुती अच्छी है क्योंकि डेट स्किन को रिमूव करने के लिए बहुती मदद करती है और इसमें हमें मिलाया शहद शहद में आंटी बैक्टिरियल आंटी फंगल प्रोपाटिस रहती हैं ये आपकी स्किन पर किसे भी प्रोब्लम है राशस, पिंपल, आग्मी, पिगमेंटेशन, एक्सेस ओईल किसे भी प्रोब्लम को दूर करने के लिए मदद करती हैं और इस इतने वाली स्किन को ब्राइटन करने के लिए ये बहुत ही यूसफुल है और आपकी चहरे पर जो हुआ डाक स्पोट्स को लाइटन करने के लिए ये मदद करती हैं और फाइनली इसमें मैंने मिलाया गुलाब जल गुलाब जल नाचरली हमको रिफ्रेश करने के लिए मद नेक पर कही पर टैन है वहाँ पर एपलाई कीजिए, मैं मेरी हाथ की उपर एपलाई करके आपको दिखाती हूं, इस पैक को ऐसा आपके चहरे पर एपलाई कीजिए, ओसा तिक लेयर्स में इसको एपलाई करना है, एसे एपलाई करने से आपकी चहरे की हाइडरेट करने के लिए ए मदद करती है ड्राइ डामेज़्ट स्किन को रिपेर करने के लिए एप पैक बहुती यूसफुल है वैसे भी tan को रिमु करने के लिए dead skin को रिमु करने के लिए एब बहुती useful है instantly glowing देने में dark skin को lighten, brighten करने के लिए एब बहुती useful है friends ऐसा apply करने के बाद ऐसा 20 से 30 मिनित तक ऐसा रहने दीचिए 30 मिनित होने के बाद नौर्मल पानी से धोलीचिए फ्रेंस, इंस्टेंट फेरनेस के लिए आप इस पाक को जरूर ट्राइ कीजिए यह 100% नाचरल है फ्रेंस, इसमें नाचरल इंग्रीडियंस हमें यूज किया इसमें कोई side effects भी नहीं है, आप इसको जरूर ट्राइ कीजिए अगर मेरे वीडियो आपकी पसंद आया तो प्लीज लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और आपके दोस्तों के साथ शेर कीजिए तैंक यू फो वाचिंग दिस वीडियो